Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है lewis triple response. देखिए, lewis triple response एक तरह से Vascular response है। जब अपन कोई भी रिएक्शन करते हैं अपन की skin पे तो वहाँ पर रेडनेस का अपीयरेंस होता है, तो ये अपन के लिए एक तरह से सुरक्षा का काम भी करता है। तो लुइस नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये response खोजा। तो अपन देखते हैं, Lewis triple response is the vascular response of skin. Skin का Vascular response है that includes three consecutive reaction, जिसमें तीन रिएक्शन होती हैं। Blood vessels of skin to a mechanical stimulus. Mechanical stimulus के लिए तीन तरह की रिएक्शन होती हैं। किसने खोजा था यह? लुइस सर थॉमस ने 1927 में। अब वो तीन रिएक्शन कौन कौन सी होती हैं? एक होती है रेड रिएक्शन, फ्लेयर और व्हील। सबसे पहले अपन देखेंगे रेड रिएक्शन। रेड रिएक्शन क्या होती है? देखिए, रेड रिएक्शन मीन्स ये मेरी skin है, skin पे अगर एक पॉइंटेड इंस्ट्रूमेंट में चलाऊँ तो ये थोड़े स्ट्रोक मैंने यहाँ पे skin पे दिया तो यहाँ पे थोड़ी देर बाद मेरा रेड रेड होने लगेगा। इसको क्या बोलते हैं अपन लोग? रेड रिएक्शन। तो it is the appearance of red line when pointed instrument is drawn firmly over skin. तो skin के ऊपर जब अपन पॉइंटेड इंस्ट्रूमेंट चलाते हैं तो उसकी वजह से अपन को क्या होती है? रेड लाइन अपीयर होती है, जिसको क्या बोलते हैं अपन लोग? रेड रिएक्शन। जो कब अपीयर होती है? 15 second after stroke and attains maximum intensity at the end of 1 minute. तो एक मिनट के बाद बहुत ज़्यादा हो जाता है, जबकि 15 सेकंड में अपन को ये अपीयर हो जाती है। ठीक है, फिर अपन देखते हैं it is due to dilatation of capillaries. Capillaries की डायलिटेशन से होती है। तो कैपिलरीज जब डायलेट होंगी तो उसकी वजह से क्या होगा? ब्लड का लीकेज हो जाएगा कहाँ पे? एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में। इस वजह से क्या skin में दिखने लगेगा अपन को redness. It occurs due to release of H substance. H substance means histaminic substance होते हैं, वो रिलीज होने की वजह से होता है। ठीक है, not depends on nervous factor. तो ये नर्वस फैक्टर पर डिपेंड नहीं होता है, ये अगर नर्व इससे रिलेटेड काट भी दें तो भी ये रिएक्शन अपीयर होगी। हिस्टामिनिक फैक्टर ही अपन के क्या होते हैं? वैसोडाइलेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ठीक है, अपन देखते हैं फ्लेयर रिएक्शन। तो फ्लेयर रिएक्शन में क्या होना है? फ्लेयर रिएक्शन में अगर आपने फोर्स इंक्रीज करके स्ट्रोक दिया किसी दूसरी जगह, या फिर उसी रेड रिएक्शन वाली लाइन पे अपन ने एक बार और स्ट्रोक दिया, तो अपन को क्या होती है? फ्लेयर रिएक्शन अपीयर होती है। If stroke is applied little more force और if stroke repeated on same line, red reaction spread around line of stroke called spreading flush. तो या किसी दूसरी जगह दो फोर्स इंक्रीज करके या उसी रेड रिएक्शन पे देते हैं तो क्या होता है? स्प्रेड हो जाता है अराउंड। तो इसको क्या बोलते हैं अपन लोग? स्प्रेडिंग फ्लश बोलते हैं। ठीक है, तो स्प्रेडिंग फ्लश अपन को समझ में आ गया कि किस तरह से रेड रिएक्शन अगर और फोर्स इंक्रीज करके दी जाए तो वहाँ पे आसपास क्या हो जाती है? स्प्रेड हो जाती है। ठीक है, जो अपीयर कब होती है? 30 second of red line, red line के 30 सेकेंड के बाद। It is due to dilatation of arterioles. तो ये भी किसके आर्टरीज के डायलिटेशन की वजह से हो रही है। अब इसको डायलेट कौन कर रहा है? Depends upon nervous mechanism and it is due to axon reflex. तो ये नर्वस मैकेनिज्म से रिलेटेड है, मतलब अगर कोई भी नर्व इससे रिलेटेड कट गई तो इसकी वजह से ये अपीयर नहीं होगी। एक्सोन रिफ्लेक्स थोड़ा शॉर्टली बता दिया था, आप डिटेल में देखेंगे।
Process by which the impulse are conducted in a direction opposite to normal direction. तो नॉर्मल डायरेक्शन के अपोजिट कोई इम्पल्स सेंड करना क्या कहलाता है अपन का, एक्सोन रिफ्लेक्स का कहलाता है, ठीक है। अब ये किस तरह से सेंड किया जाता है, normally impulse by pass by sensory nerve fibre toward nerve cell body in posterior root ganglion. तो नॉर्मली जो अपन का सेंसरी इंपल्स है वो पोस्टीरियर रूट गैंग्लियन में किसके द्वारा सेंड किया जाता है, सेंसरी नर्व के थ्रू। तो देखिए सेंसरी नर्व के थ्रू अपन ने इंपल्स पास कर दिया, कहाँ तक, पोस्टीरियर रूट गैंग्लियन तक। लेकिन एक अदर ब्रांच होती है वो क्या करती है, अपोजिट डायरेक्शन में ब्लड ब्लड वेसल्स तक उसको ले जाती है और वेसोडाइलेशन करवा देती है। तो some impulse pass by other branch of same fibre in opposite direction, इसकी वजह से क्या होता है, वेसोडाइलेशन होता है। इसको क्या बोलते हैं अपन, एंटीड्रोमिक या एक्सोन रिफ्लेक्स बोल देते हैं, ठीक है। और फाइबर्स को क्या बोलते हैं अपन, antidromic vasodilator fibres. It is not when degeneration, मतलब यह नहीं हो सकता है कब, जब तक डीजनरेट हो जाए। मतलब वो अगर नर्व डीजनरेशन हुआ, नर्व डीजनरेशन का मतलब अगर वो नर्व कट गई या कोई भी डिस्ट्रक्शन होगा नर्व का, तो ये अपीयर नहीं होता है क्योंकि ये एक नर्वस मैकेनिज्म है। तो ये अपन यहाँ पे देख सकते हैं कि स्किन पे अपन स्टिमुलस देने पर क्या होती है, यहाँ पे भी ब्लड वेसल्स होंगी, तो अपन का सेंसरी नर्व के थ्रू इम्पल्स जा रहा है पोस्टीरियर नर्व रूट गैंग्लियन तक, लेकिन इसकी अपोजिट डायरेक्शन में एक और फाइबर अपोजिट डायरेक्शन में इम्पल्स सेंड कर रहा है और ब्लड वेसल्स का क्या हो रहा है, वैसोडाइलेशन हो रहा है, इस वजह से क्या होती है अपन को फ्लेयर रिएक्शन मिल रही है। इसको क्या बोल देते हैं अपन लोग, एक्सोन रिफ्लेक्स, ठीक है। अब अपन देखते हैं व्हील। तो व्हील में क्या होता है, अपन को इंटेंसिटी इंक्रीज कर देनी है स्टिमुलस की। जब बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी से अपन यहाँ पे देते हैं, स्टिमुलस देते हैं, तो क्या होती है, स्किन थोड़ी इंटरप्ट हो जाती है अंदर तरफ को और फिर बाहर से उठने लगती है, ऊपर की तरफ आने लगती है, तो वो क्या होता है, एक स्वेलिंग टाइप की होती है। तो when intensity of stimulus in severe surface of skin on line of stroke is interrupted, तो जब अपन का जो स्टिमुलस सीवियर होता है तो सरफेस ऑफ स्किन कैसी हो जाती है, स्ट्रोक के नीचे की इंटरप्ट हो जाती है। स्मॉल एलिवेशन और swelling seen in surrounding area up to height two millimetre, इसको क्या कहते हैं, लोकल एडिमा। तो एक छोटी सी एलिवेशन मिलता है जिसको अपन क्या लोकल एडिमा कहते हैं, जो लगभग टू मिलीमीटर का होता है। ये तीन मिनट में अपीयर होता है और मैक्सिमम पाँच मिनट तक पहुंच जाता है, ठीक है। Appears due to leakage of fluid from capillaries, तो कैपिलरीज से जिस तरह से ब्लड और, और फ्लूइड भी लीकेज हो जाएगा, इस वजह से क्या हो रही है अपन को व्हील अपीयर हो रहा है, ब्लड के अलावा और भी सब्सटेंस रिलीज होने की वजह से कैपिलरी से, ठीक है। Not depends on nervous factor, तो ये नर्वस फैक्टर पे डिपेंड नहीं करता, मतलब कोई भी नर्व रिलेटेड अगर डिजनरेशन हुआ तो फिर भी ये अपीयर होगा। तो ये रहा अपन की Lewis triple response, तीन रिस्पॉन्स मैंने आपको बता दिए, Vascular response, ठीक है। तो ये अपन का लगभग शॉर्ट नोट में पूछा जा सकता है, यूनिवर्सिटी में कई बार पूछा भी गया है। तो डेढ़ दो पेज का अगर आप लिख के आते हो, इतना भी लिख के आते हो तो आपको अच्छे से अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। Thank you guys, please like share and subscribe the channel और अपने अपने मेडिकल ग्रुप में भेजें ताकि सबको ये नोट्स और लेक्चर प्रोवाइड हो पाएँ। Thank you.